हेलो दोस्तों, मैं हूं दलेर सिंह और आपका स्वागत है मेरे अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Shehzad Singh. सो, एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूं। कई लोगों के बड़े सारे मैसेज मेरे को आए एसी के रिगार्डिंग, एसी के remote के रिगार्डिंग। सो मैंने सोचा एक नई जानकारी है, क्यों ना आपके साथ शेयर की जाए। छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए नोटिफिकेशन ताकि आप तक पहुंच सके। आइए समय ख़राब ना करते हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सो, दोस्तों, मैं आज आपको बताना चाहता हूं कि कई लोगों के remote में दिक्कत रहती है कि उनका टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा। कई लोगों के दिक्कत रहती है कि इसका कोई भी button काम नहीं करता, उनको ये लगता है कि आपका remote ख़राब हो गया है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। remote में अगर दिक्कत होती है तो ना तो उसकी डिस्प्ले आएगी, अगर डिस्प्ले आती है तो बटन्स में दिक्कत हो सकती है। तो आइए उसी चीज़ के रिगार्डिंग मैं बात करना चाहता था। चलते हैं remote की स्क्रीन पर और सारी चीज़ आपको बताऊंगा कि आपका remote काम क्यों नहीं करता। तो पूरी वीडियो देखना यार ध्यान से, ताकि आपको समझ लग सके, अपने एसी के remote को अच्छी तरह यूज कर सकें और फ़ायदा उठा सकें। आइए चलो आइए चलते हैं remote की स्क्रीन आपको दिखाता हूं और बताता हूं क्या दिक्कत रहती है।
सो दोस्तों, मैं आपको ले आया हूँ remote की स्क्रीन पर। तो आज मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि कोई button काम क्यों नहीं करता। तो आइए स्टार्ट करते हैं। नॉर्मल बात है, अब जैसे ये remote बंद है तो मैं इसको अभी ऑन कर लेता हूँ, ठीक है। तो इसमें हम क्या करते हैं कि कई बार क्या करते हैं, देखो यहाँ पे ये तो वैसे तो टेम्परेचर कम ज़्यादा हो रहा होता है, छब्बीस कर लीजिए, सत्ताईस कर लीजिए। तो यहाँ पर कई बार क्या होता है, हमारे remote के button वगैरह काम नहीं करते। तो उसमें हमने क्या होता है, देखिए यहाँ पर एक छोटा सा button है, अभी जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, क्लॉक। इसको दबाने से क्या होता है, देखिए यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, क्लॉक का button दबा दिया मैंने ये, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्लॉक ब्लिंक करने लग जाती है, जिसमें कि आपके टेम्परेचर का button, ये देखिए टेम्परेचर का button आपका काम नहीं करेगा। आप टेम्परेचर ये वाला button काम कर लीजिए, ये भी आपका काम नहीं करेगा। टाइमर का यूज करेंगे तब भी ये आपका काम नहीं करेगा। टाइम ऑफ का कर लीजिए तब भी आपका काम नहीं करेगा। फ़ैन का button दबा लीजिए तो तब भी आपका ये काम करेगा। इन बाकी सभी बटनों को छोड़कर सिर्फ एक फ़ैन का button आपका काम करेगा या फिर मोड का button काम करेगा। इसमें क्या रहेगा, देखिए अगर आप एक बार इसको ऑफ भी कर लेते हैं, मैंने ये ऑफ कर दिया, ठीक है, दोबारा फिर मैं ऑन करता हूँ और दोबारा फिर से चेंज करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन button काम नहीं कर रहा। तो हम सबसे बड़ी गलती यहीं पे कर देते हैं कि हमने क्लॉक का button प्रेस किया हुआ है, जो कि एक टाइम को set करने के लिए होता है। क्लॉक के button को कर दिया आपने प्रेस करने के बाद, यहाँ पे ये टाइम set करने के लिए होता है। ये देखिए टाइमर बढ़ रहा है यहाँ पे, देखो तो सबसे बड़ी गलती हम यहाँ पे करते हैं, आप टाइमर को दोबारा प्रेस कर देंगे क्लॉक को तो वो रुक जाएगा। और अब ये देखिए आपका जो टेम्परेचर है कम ज़्यादा होने लगेगा, ठीक है। टाइमर ऑन का ये देखिए आ गया, ऑफ का करेंगे तो ऑफ का भी आ जाएगा। अगर क्लॉक में दबाते हैं टेम्परेचर दबाते हैं तो टेम्परेचर भी आ जाएगा। फ़ैन की स्पीड बढ़ रही है, अभी ऑन ऑफ करता हूँ तो ये देखो तब भी ये टेम्परेचर कम ज़्यादा हो रहा है। सो इस चीज़ का ध्यान रखिए कि हमारे remote में दिक्कत कुछ नहीं होती, हमने सिर्फ ये क्लॉक वाला button दबाया होता है जिसकी वजह से क्लॉक ब्लिंक करता है और ये क्लॉक set करने के लिए होता है, टाइम set करने के लिए होता है, ठीक है। आई होप जानकारी अच्छी लगी होगी, अच्छी लगे तो यार लाइक प्रेस कर देना, सब्सक्राइब button दबाना मत भूलना, शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नई वीडियो में।